omshanti, आप सबको स्वागत है। आज हम 9 सितंबर के ईश्वर विधान में पहुँचे हुए हैं। मनसा वाचा कर्मणा, ये तीन शक्तियाँ हैं। अगर इन तीन शक्तियों को हम एक साथ चला पाते हैं तो हम कोई भी कार्य में सफल हो पाते हैं। तो इसलिए आज परमात्मा कहते हैं कि एक ही समय मन, वाणी और कर्म द्वारा साथ साथ सेवा करने वाले सफलता संपन्न भवा। तो ऐसे नहीं कि मन कुछ और कह करना चाह रहा है और वाणी से कुछ और निकल रहा है कि और उसके बाद में फिर एक्शंस में कुछ और दिख रहा है आपके। तो ये तीनों चीज़ें जब मिलती नहीं हैं हमारे सोच, बोल और कर्म, तो ऑटोमेटिकली लोग हमसे कंफ्यूज हो जाते हैं। और लीडरशिप में अगर आप हैं और अगर आपके थॉट्स जो हैं, फिर आप जो बोलते हो, फिर जब करते हो, अगर तीनों मैच नहीं करते तो फिर आपको फॉलो करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। आप अपने आप को फॉलो नहीं कर पाओगे कि मेरे को करना क्या है, कहाँ पहुँचना क्या है मुझे। तो जब भी किसी स्थान की सेवा शुरू करते हो तो एक ही समय पर सर्व प्रकार की सेवा करो। मनसा में शुभ भावना सबके प्रति, वाणी में बाप से संबंध जुड़वाने की शुभ भावना के श्रेष्ठ बोल, और संबंध संपर्क में आने से स्नेह और शक्ति के स्वरूप से आकर्षित करो। स्नेह दो और शक्ति दो, शांति दो उन्हें। ऐसे सर्व प्रकार की सेवा साथ साथ करने से सफलता संपन्न बनेगी। ये नहीं कि सिर्फ आप बोल रहे हो अच्छा, लेकिन आपका अंदर औरों से लेने की इच्छा है कि आपने बड़ा अच्छा बोला, अरे वो बहुत अच्छी चीज़ बोली, तो आप एक्चुअली गुड विशेस तो देने वाले बने नहीं। आपने मनसा से तो आप लेवता बन गए और वाचा से देवता बन गए <laughs> देने वाला, और मनसा से लेने वाले बन गए। कैंसिल आउट हो गया, जीरो, सर्विस का कोई फ़ायदा नहीं हुआ। सेवा के हर कदम में सफलता समाई हुई है, इसी निश्चय के आधार पर सेवा करते चलो। तो मन जो सोचता है, बुद्धि जो निर्णय करती है और जो हम बोलते हैं और उसके बाद में फिर हम जो एक्ट करते हैं, तीनों एक बराबर हों तो परमात्मा कहते हैं तो आपको सफलता मिलेगी ही मिलेगी। ये कैसे करें, इसके लिए आपको brahmakumaris ईश्वर विश्वविद्यालय में जाकर के meditation सीखना बहुत ज़रूरी है। omshanti इसके साथ।